आप देख रहे हैं NATION LIVE, हर पल आपके साथ।
कोरोना काल में मंदी से जूझ रहे कुम्हारों की जिंदगी में दीपावली नजदीक आते ही खुशी का माहौल है। बता दें कि हजारों लाखों घरों को रोशनी से जगमग करने वाले कुम्हारों की उंगलियों में जो कला है वह दूसरे लोगों में शायद ही हो। घूमते चाक पर मिट्टी के दिए और दूसरे बर्तन बनाने वाले इन कुम्हारों की याद दीपावली आने से पहले हर शख्स को आ जाती है। तालाबों से मिट्टी लाकर उन्हें सुखाना, सूखी मिट्टी को बारीक कर उसे छानना और उसके बाद गीली कर चाक पर रखकर तरह तरह के बर्तन और दिए बनाना, इसी हुनर के चलते कुम्हारों के परिवार का भरण पोषण होता है। पत्थर के चाक पर गीली मिट्टी को आकार देने वाले कुम्हारों के हाथों की उंगलियों में मानो जादू सा होता है। एक जमाना था जब दीपों का त्योहार दीपावली आती थी तो कुम्हारों की दिनचर्या भी बदल जाती थी। दीपावली आने से महीनों पहले कुम्हार पूरे परिवार के साथ मिलकर दिए तैयार करने में जुट जाते थे। कुम्हारों को साल भर रोशनी के पर्व का इंतजार रहता था। आखिर इंतजार भी क्यों ना रहे, यही त्योहार उनकी मेहनत के बदले उन्हें खुशियां देता है। दिए बनाने से जो कमाई होती थी उससे साल भर पूरे परिवार का खर्च आराम से चलता था।
कौशाम्बी में चाइनीस आइटम की इस बार लोगों ने बहिष्कार कर दिया तो कुम्हारों की ज़िंदगी में काफ़ी खुशी की लहर दिख रही। आइए जानते हैं कैसे कुम्हार बनाते हैं और बेचते हैं, कैसे आप लोग दिवाली बना के बेचते हैं।
ये तो हमारे पूर्वजों की धरोहर है। पहले माटी इकट्ठा करते हैं, उसको छोटे छोटे कणों में तब्दील करते हैं, फिर पानी से उसको भिगोते हैं। भिगोने के बाद दो तीन के बाद उसको हम दिवाली बनाते हैं। और अब की बार दिवाली तो बेहतरीन बनी है, क्योंकि चीनी सामानों का बहिष्कार हो जाने की वजह से हम लोगों का व्यापार इतनी देर अच्छा चल रहा है। तीस से चालीस सौ रुपये सैकड़ा बिक रहा है इतनी देर।
तो कैसे ये लोग आप लोग मार्केट में कैसे इसको बेचते हैं, कितने लोग बेचते हैं?
हमारे तो पूरा परिवार ही बेचता है, तीस से चालीस रुपये सैकड़ा बिक जाता है ये।
तो लॉकडाउन में आप लोग को काफ़ी इसमें मदद।
हाँ, मदद मिलेगी। चीनी सामानों का बहिष्कार होने की वजह से हम लोगों की खुशहाली है इस वक्त, आमदनी का अच्छा स्रोत बन गया है।
I am Ahmad, NATION LIVE, Kaushambi.